Delhi के रिहायशी इलाकों में होटल, रेस्टोरेंट, पब और कैफे, ये सब ढाबे अब नहीं चल सकेंगे। इन restaurants और पब को कहीं और शिफ्ट किया जाएगा। देर रात तक पब खुले रहने से लोगों को काफी दिक्कतें हो रही थी, जिसके बाद सरकार ने दिल्ली मास्टर प्लान 2021 में संशोधन की सिफारिश की। इस सिफारिश पर कल डीडीए की मोहर लगेगी। इसका असर सफदरजंग, लोधी कॉलोनी जैसे पॉश इलाकों पर पड़ेगा, जहां देर रात तक पब और restaurants खुले रहते हैं।
तो residential areas में restaurants, clubs, pubs हैं, इनको residential areas से हटा के और बाकी जगह रीलोकेट कराया जाएगा, क्योंकि ये भी एक डिमांड थी, क्योंकि ये सुबह 2-2, 3-3 बजे तक खुले रहते हैं और वो लिकर लाइसेंस के कारण। तो ये।
प्रकाश, 2021 के इस मास्टर प्लान में संशोधन तो यहां पर किया जाएगा, लेकिन इन रिहायशी इलाकों से निकालकर इन restaurants और pubs को कहां शिफ्ट किया जाएगा?
देखिए, उसके ऊपर एक कल अहम बैठक है डीडीए की, जिसमें इस पूरे प्लान पे चर्चा होगी कि कैसे इन clubs को, पब को यहाँ से, अगर रेस्टोरेंट है उनको यहाँ से बाहर निकाल के कहाँ कहाँ उनको इस्टेब्लिश किया जाए। इसके बाद ये पूरी प्रक्रिया बनेगी, जिसमें सबसे अहम चीज़ ये है कि इन सिफारिशों पे मुहर लग जाती है तो तमाम ऐसे इलाके हैं दिल्ली में जो प्रभावित होंगी और जहां रेजिडेंशियल इलाकों में इस तरह के क्लब और pubs चल रहे हैं, जिसकी वजह से लोगों को परेशानी होती है, क्योंकि ये इनके पास पूरी नाइट सर्विस देने की, ऑपरेशंस करने की के लाइसेंस होते हैं। अब सवाल ये है कि इनको कहाँ शिफ्ट किया जाएगा, तो इसकी पूरी प्रक्रिया है जिस प्रक्रिया में इनको जगह अलॉट भी की जाएगी, या फिर क्योंकि सीलिंग की प्रक्रिया शुरू है और ये पूरा का पूरा मामला जो है सीलिंग के कॉन्टेक्स्ट में ही लिया जा रहा है, जिसमें रिहायशी इलाकों से इन एस्टैब्लिशमेंट को बाहर निकालने के अलावा तमाम ऐसी सिफारिशें हैं जो की गई हैं, जो मास्टर प्लान 2021 है उसमें संशोधन की, जिसमें पार्किंग के जो स्पेस हैं वो प्रॉपर होने चाहिए। इसके अलावा अगर जिस भी कमर्शियल एस्टैब्लिशमेंट के पास पार्किंग स्पेस नहीं है उसको पार्किंग स्पेस के लिए कहीं भी अलग जो स्लॉट है वो बुक कराना होगा, उसको प्रोवाइड करना होगा, ताकि जो लोग हैं उनको दिक्कतें ना हो। ये तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो कि जिसकी सिफारिश की गई है। कल इसकी अहम बैठक है जिसमें इस बात पर मुहर लगेगी कि कैसे इन एस्टैब्लिशमेंट को इन इलाकों से बाहर निकाला जाए, कहाँ वो जाएंगे, इसका क्या क्राइटेरिया होगा, जो इसके चार्जेस हैं वो किस तरीके से लगेंगे, उन्होंने चार्जेस अगर पे किए हैं उसका एकोमोडेशन किस तरीके से होगा। ये तमाम ऐसे मसले हैं जिस पे बैठक होने वाली है कल डीडीए की। उसके बाद इस बैठक में अगर इन सिफारिशों को मंजूर किया जाता है फिर एलजी की मुहर लगेगी, क्योंकि ये जो एक कमेटी बनाई थी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने, फिर उसके बाद इस पे सुप्रीम कोर्ट की मुहर लगेगी और फिर उसके बाद फाइनल नोटिफिकेशन जो है वो इशू किया जाएगा।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया प्रकाश प्रियदर्शी इस तमाम अपडेट को हम तक पहुंचाने के लिए। देखिए, कॉर्पोरेट सेक्टर के कर्मचारियों पर काम का दबाव इतना है कि उन्हें 4 से 6 घंटे की नींद भी मयस्सर नहीं होती। टारगेट पूरा करने की टेंशन इतनी ज्यादा है कि कॉर्पोरेट कर्मचारी हाइपरटेंशन और शुगर जैसी बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। ये खुलासा हुआ है एसोचैम हेल्थ केयर कमेटी की एक रिपोर्ट में। रिपोर्ट के मुताबिक कर्मचारियों को ऐसे मुश्किल टारगेट दे दिए जाते हैं कि टेंशन की वजह से वो ठीक से सो भी नहीं पाते और इसकी वजह से उन्हें थकान, बेचैनी और मनोवैज्ञानिक दबाव झेलना पड़ता है। इसका असर कर्मचारियों की परफॉर्मेंस पर भी होता है और अटेंडेंस पर भी। एसोचैम ने बताया कि नींद की कमी से प्रोडक्टिविटी घटती है, जिससे सालाना करीब 10 लाख करोड़ रुपए का नुकसान होता है। तनाव की वजहों में शामिल है बेहतर काम करने का दबाव, सहकर्मियों से मिलने वाली चुनौती और बॉस का बेहद सख्त होना। मेरे साथ एसोचैम की सीनियर डायरेक्टर मंजू नेगी जी यहां पर जुड़ गई हैं। मंजू जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने समय निकाला हमसे बात करने के लिए। मैम, एसोचैम की इस रिपोर्ट में ये जो बातें सामने आई हैं ये काफी चौंकाने वाली है। किन किन सेक्टर्स को अगर मैं समझना चाहूं यहाँ पर ये सर्वे किया गया या स्टडी किया गया जिसमें इस बात का खुलासा हुआ?
हमने नियरली 10 सेक्टर्स को कवर किया, जिसमें चाहे वो टेलीकॉम कंपनी हो, IT से रिलेटेड कंपनी हो, बीपीओ हो, बैंकिंग हो, और जितनी health care services sector industry हो और ट्रैवल एंड टूरिज्म है। तो हमने लगभग 10 क्षेत्रों को कवर किया है इस सर्वे में। और नियरली हमने 5,500 एम्प्लॉयज का ये एक सर्वे किया है, जिसके तहत हमें ये पता चला कि नियरली जो हमारे 56% जो कॉर्पोरेट एम्प्लॉयज हैं जो काम करते हैं किसी ऑफिस में, वो मुश्किल से 4 से 6 घंटे भी अपना नींद पूरी कर पाते हैं। इसका रीजन शायद डिमांडिंग टारगेट्स हो गया, या आप जो अनअचीवेबल टारगेट्स हैं जो एक जिसकी वजह से इन्हें काफी हाइपरटेंशन, शुगर और कई तरह की डिजीज का सामना करना पड़ रहा है।
मेरे साथ अशोक अग्रवाल जी भी हैं जो कि एक हेल्थ एक्टिविस्ट हैं। अशोक जी, एसोचैम की इस रिपोर्ट में क्या कुछ निकलकर सामने आया ये आपने अभी सुना ही होगा और आपने मंजू जी को भी सुना कि कैसे उन्होंने अलग अलग सेक्टर के एम्प्लॉयज के साथ एक सर्वे किया जिसमें चौंकाने वाली चीजें सामने आई। सर, अब कोई भी अगर इस समय आपकी बात सुन रहा होगा तो वो ये समझना चाहेगा कि देखिए ये चैलेंजेस तो हैं और शायद रहेंगे भी, कंपनियों को काम करना होगा कि वो अपने एम्प्लॉयज को एक हेल्दी एनवायरनमेंट दे सके, लेकिन उससे अलग अगर कोई इंडिविजुअल कुछ सुधार अपने जीवन में लाना चाहता है तो आप उसे क्या कहेंगे?
देखिए, ये प्रॉब्लम इसलिए होती है कि प्राइवेट जो एस्टेब्लिशमेंट्स है ना, वो एक टारगेट्स रखते हैं एम्प्लॉइज के लिए कि भाई ये काम आपको करना है, और वो टारगेट्स उनको पूरे करने पड़ते हैं।
हम्म
तो उसके लिए वो बेइंतहा मतलब उनको ना एक्सेसिव जो है उनको वर्क करने पड़ते हैं।
हम्म
और उसके बाद क्या होता है कि वर्क करने के साथ सिक्योरिटी ऑफ सर्विस है नहीं, तो उनको ये भी रहता है कि कहीं ऐसा ना हो कि कहीं थोड़ी सी मतलब काम करने के बाद भी अगर मालिक खुश ना हो तो हो सकता है उनको नौकरी से निकाल दे।
हम्म हम्म
तो मतलब क्या होगा उनकी लाइफ का। तो फ्यूचर जब एक तरीके से एक तो स्ट्रेस्ड है ही, और जो 4 घंटे सोएगा, तो वो तो वैसे ही उठेगा तो स्ट्रेस लेके उठेगा। उसके तो पूरे सिस्टम में 24 घंटे जो है वो एक तरीके से रिप्ले जिसको कहते हैं कि रिप्ले करेगा कि उसको हर तरीके से अफेक्ट करेगा मतलब।
हम्म
और फिर जब अगले दिन होगा और उसका डिमिनिशिंग उस पर चला जाएगा। तो मुझे लगता है कि ये जो अब कई लोगों को EMI देने पड़ते हैं, EMI भी देने हैं।
हम्म
अब अच्छी नौकरियों में है, अगर 1000 रुपए की नौकरी है तो 1500 का खर्चा, तो 1500 का जब आप खर्चा करोगे तो कैसे करोगे?
हम्म
एक मतलब मिसमैचिंग लाइफ है ना, तो इसलिए बहुत, और सिक्योरिटी ऑफ सर्विस है नहीं, अनएम्प्लॉयमेंट देश के अंदर इतना है। तो मुझे लगता है कि लोगों को, मुझे लगता है कम से कम नहीं तो अपना हेल्थ मेंटेन करने के लिए जरूर थोड़ा सा टाइम निकालना चाहिए, क्योंकि वो इन सब प्रॉब्लम्स को किसी डिग्री तक कंप्लीटली तो करेगा नहीं।
हम्म
वो तो आप भी बता रहे हो कि भाई ये तो इस सिस्टम की जो है जो नेगेटिव पार्ट है वो तो सफर करने ही पड़ेंगे। लेकिन अगर कोई व्यक्ति अपने थोड़ा सा मॉर्निंग वॉक करता है और शाम को थोड़ा सा एक्सरसाइज करता है, योगासन करता है, तो शायद उससे भी फर्क पड़ेगा।
जी।
और मुझे लगता है कि थोड़ा सा पैसे की तरफ अपने खर्चों को जो है ना लोग कम करें, तो मुझे लगता है थोड़ा सा खर्चे और आमदनी में अगर थोड़ा सा मैचेबल रहेगा और पैसे के लिए बहुत ज्यादा पागलपन नहीं दिखाएंगे, तो शायद मुझे लगता है कि लाइफ थोड़ी सी बेटर हो जाएगी।
हम्म हम्म
बाकी तो
मंजू जी, एसोचैम ने ये रिपोर्ट तो यहाँ पर जारी कर दिया है और काफी चौंकाने वाली ये रिपोर्ट है, कंपनियों को भी अब यहाँ पर सोचना होगा। लेकिन क्या एसोचैम कोई ऐसा स्टेप लेगा in health awareness programmes, या फिर Government को जब ये रिपोर्ट भेजी जाएगी या कंपनियों को कोई डिटेल रिपोर्ट भेजी जाएगी कि आप एक हेल्दी एनवायरनमेंट प्रेजेंट करें अपने एम्प्लॉयज के लिए?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, हमारा एसोचैम की जो रिपोर्ट है, ये हम अपनी हेल्थ कमेटी ने जो बनाई है रिपोर्ट, इसको हम सरकार को भी इसको सबमिट करेंगे। साथ साथ हम जितनी भी कंपनीज हैं, प्राइवेट, स्पेशली प्राइवेट कंपनीज में, जहाँ पे जो ओवर स्ट्रेस और लॉन्ग वर्किंग आवर्स का जो चलन है, उसको उनको ये स्पेशल रिपोर्ट भेजी जाएगी, क्योंकि जो इसके साइड इफेक्ट्स है और इससे जो निकलने वाली बीमारियां हैं वो डे बाय डे इंक्रीज हो रही हैं।
हम्म
और इसीलिए हम ये भी कहना चाहते हैं कि एक तो टारगेट टाइम आवर्स होना बहुत सेट करना बहुत ज़रूरी है कि इतने आवर्स का होना चाहिए ऑफिस आवर्स। उसके अलावा भी जैसे आप ऑफिस में कई तरह के एक्सरसाइजेज, जिम और थोड़ा रिलैक्सेशन टाइम, इस तरह से चीजें मुहैया कराई जानी चाहिए ऑफिस के एम्प्लॉयज को, ताकि उनके ऊपर भी अननेसेसरली प्रेशर ना क्रिएट किया जाए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
या।
बहुत बहुत शुक्रिया मंजू जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। अशोक जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पर। तो एसोचैम ने रिपोर्ट जरूर यहाँ पर दी है, लेकिन अब देखना होगा, कंपनियों को भी सोचना होगा कि इस तरह का प्रेशर वो अपने एम्प्लॉयज पर, जो परफॉर्मेंस प्रेशर होता है, उससे निपटने के लिए वो एम्प्लॉयज के लिए क्या कुछ आगे करते हैं।